गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं पुष्पेंद्र गुर्जर एक बार पुनः Discovery Classes यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम अध्ययन करेंगे टोपोशीट के बारे में। किसके बारे में? टोपोशीट या मैं कहूं topography के बारे में, स्थलाकृतिक मानचित्र या हिंदी में कहूं तो भूपत्रक के बारे में। तो सबसे पहले आप हेडिंग लिखो topography. क्या लिखोगे? Topography. Topography या टोपोशीट, या हम लिख सकते हैं यहाँ पे स्थलाकृतिक, स्थलाकृतिक मानचित्र। इसको भूपत्रक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? भूपत्रक। इसके बारे में अध्ययन करेंगे। देखो सबसे पहले क्या होती है, एक अमेरिका के एक विद्वान हुए हैं जिनका नाम है अल्बर्ट पेंक। क्या नाम था? अल्बर्ट पेंक। ये अल्बर्ट पेंक, ये अल्बर्ट पेंक महोदय ने सबसे पहले topography या टोपोशीट का सुझाव दिया था। और ये जो सुझाव दिया, क्या दिया? सुझाव। और ये सुझाव मित्रों इन्होंने दिया 1891 ईस्वी में। कब दिया? अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में पहली बार टोपोशीट का अगर किसी ने सुझाव दिया तो वो थे अल्बर्ट पेंक। ये अल्बर्ट पेंक ने बताया कि यहाँ पे एक बहुशंकु प्रक्षेप बनाया जाता है। कौन सा? बहुशंकु प्रक्षेप। इस बहुशंकु प्रक्षेप के स्थान पर अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में इसने टोपोशीट, ये टोपोशीट बनाने का सुझाव दिया था। और सुझाव दिया किसको? तो ये था आईएफयू, अंतरराष्ट्रीय मैप यूनियन। किसके लिए दिया? तो अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय मानचित्र संगठन।
अंतरराष्ट्रीय मानचित्र संगठन। ये अंतरराष्ट्रीय मानचित्र संगठन को सबसे पहले सुझाव किसने दिया टोपोशीट बनाने का? तो अल्बर्ट पेंक। और कब दिया? तो हमको याद रखना है कब दिया मित्रों, 1891 ईस्वी में। कब दिया? 1891 ईस्वी में सुझाव दिया। किसने? अल्बर्ट पिंक ने। और किसको? इस बहुशंकु प्रक्षेप को संशोधित करके टोपोशीट या मैं कह सकता हूं कि अंतरराष्ट्रीय प्रक्षेप बनाने के लिए सुझाव दिया। तो ये टोपोशीट भूपत्रक स्थलाकृतिक जो मानचित्र बनाए जाते हैं, ये क्यों बनाए जाते हैं? ये जो स्थलाकृतिक मानचित्र बनाए जाते हैं इनके अंतर्गत मतलब किसी इसमें मापनी काफी बड़ी रखी जाती है। मापनी क्या होती है? मापनी बड़े पैमाने पर होती है या बड़े पैमाने पर, बड़े पैमाने पर होती है, पैमाने पर होती है। इसके अलावा इस भूपत्रक मानचित्र में मतलब किसी आ, किसी क्षेत्र को या किसी स्थान का सूक्ष्म अंकन करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो किसी स्थान का, स्थान का अगर सूक्ष्म दृष्टि से अंकन करना है, सूक्ष्म दृष्टि से अंकन करना है, दृष्टि से अंकन करना है, तो सूक्ष्म दृष्टि से अंकन करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? Topography, या मैं कह सकता हूं इसे टोपोशीट का उपयोग किया जाता है। इसमें स्थलाकृतिक मानचित्र होता है और सामान्य उद्देश्यों के लिए इसका निर्माण किया जाता है। कैसे उद्देश्यों के लिए? तो सामान्य उद्देश्यों के लिए, सामान्य उद्देश्यों के लिए उपयोग किया जाता है, सामान्य उद्देश्यों के लिए किया जाता है। ये टोपो जो सीट होती है इसमें भौगोलिक और मानवीय दोनों तत्वों को प्रदर्शित किया जाता है। कौन कौन से तत्वों को? तो भौगोलिक, भौगोलिक प्लस मानवीय, भौगोलिक प्लस मानवीय दोनों तत्वों को, दोनों तत्वों को प्रदर्शित किया जाता है, तत्वों को प्रदर्शित किया जाता है। देखो तो ये पॉइंट कुछ पॉइंट हैं जो अपन को याद रखने हैं topography के स्टार्टिंग में। दोबारा से मैं रिपीट करवा देता हूं। Topography इसको बोलते हैं हम स्थलाकृतिक मानचित्र, या मैं कहूं भूपत्रक। तो सबसे पहले topography या टोपोशीट बनाने का जो सुझाव दिया था वो दिया था अल्बर्ट पेंक ने। ये अल्बर्ट पेंक महोदय ने इन्होंने बताया और सुझाव दिया कब? तो अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को। और सुझाव दिया कि बहुशंकु प्रक्षेप, कौन सा प्रक्षेप? ये बहुशंकु प्रक्षेप को संशोधित करके, मॉडिफाई करके इसके स्थान पर क्या बनाया जाना चाहिए? टोपोशीट बनाया जाना चाहिए। अब ये टोपोशीट का सुझाव दे दिया और अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र मैप यूनियन ने 1909 ईस्वी में एक टोपोशीट का निर्माण किया और ये टोपोशीट बनाई गई, ये एक अनुपात एक मिलियन पे बनाई गई, या मैं कहूँ कि एक अनुपात, तो ये बनाई गई थी एक अनुपात एक मिलियन, या मैं कहूँ एक अनुपात दस लाख सेंटीमीटर पे बनाई गई थी। तो ये किसके द्वारा? अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र संगठन मैप यूनियन के द्वारा 1909 में एक टोपोशीट का निर्माण किया गया। वो कब किया गया? तो एक अनुपात एक मिलियन पर एक टोपोशीट बनाई गई। और ये टोपोशीट अब बात की जाए तो वर्तमान सिचुएशन के हिसाब से, वर्तमान में तो विश्व में कुल कितनी टोपोशीट बनाई गई हैं? तो वर्तमान में विश्व में, वर्तमान में विश्व में, विश्व में कुल 2222 टोपोशीट बनाई गई हैं। टोपोशीट बनाई गई हैं। मित्रों, कितनी टोपोशीट बनाई गई है टोटल? तो 2222 किसके द्वारा बनाई जाती है? अंतरराष्ट्रीय मानचित्र संगठन, या मैं एक शॉर्ट में कह सकता हूं I M U, international map union. इस इंटरनेशनल मैप यूनियन के द्वारा संसार में कुल मात्रा में कितनी 2222 टोपोशीट बनाई गई है। और ये 2222 टोपोशीट किस प्रकार से बनाई गई है? देखो, कई प्रकार से बनाई जाती है, अलग-अलग अक्षांश और देशांतरों के लिए अलग-अलग बनाई जाती है। जैसे देखो, सबसे पहले मैं बता देता हूं कि ये एक ग्लोब बनाऊंगा, उसी के माध्यम से आपको समझाना चाहूंगा। जैसे ये ग्लोब है, ये जीरो डिग्री, ये तेईस डिग्री, ये छियासठ डिग्री, ये तेईस और ये छियासठ, ये जीरो डिग्री। तो सबसे पहले जो टोपोशीट बनाई गई है, ये तो नॉर्थ हो गया और ये इसका साउथ पोल हो गया। जो पहली टोपोशीट बनाई गई है वो 60 डिग्री नॉर्थ एंड 60 डिग्री साउथ के बीच में बनाई गई है। और इसमें टोटल मित्रों कितनी 1800 टोपोशीट बनाई गई हैं। कितनी सीट बनाई गई है टोटल? 1800 टोपोशीट बनाई गई हैं। और ये जो 1800 टोपोशीट बनाई गई हैं, ये बनाई गई हैं ये चार अनुपात छह पे बनाई गई हैं। कितने में? मैं लिख देता हूं यहां पर, इसके अंदर लिख देता हूं चार अनुपात छह, यानी देशांतर तो कितने हैं, सॉरी अक्षांश तो कितने हैं, तो अक्षांश तो चार हैं और देशांतर कितने हैं, तो देशांतर छह। अक्षांशीय अंतराल कितना है? चार, और देशांतरीय अंतराल कितना रखा गया है? छह। कितनी टोपोशीट बनाई गई है टोटल? 1800 टोपोशीट बनाई गई है। इसके अलावा दूसरा, जैसे मान लेते हैं यहां पे 60 डिग्री है और यहां पे 60 डिग्री है, तो इसके बीच में कितनी टोपोशीट बनाई गई है टोटल? तो 1800 टोपोशीट बनाई गई है। इसके अलावा मैं ऊपर ही लिख देता हूं। देखो ये आपकी समझ में आ गया होगा। पहले एक बार मैं वापस रिपीट करवा देता हूं कि भूपत्रक अल्बर्ट पेंक ने सबसे पहले सुझाव दिया और बताया कि बहुशंकु प्रक्षेप के स्थान पर टोपोशीट बनाया जाना चाहिए। सुझाव कब दिया? तो 1891 ईस्वी में सुझाव दिया। और टोपोशीट के लिए ये इसका मापने मतलब होता है बड़े माप नहीं होती है ये, यानी बड़े स्केल पर बनाई जाती है। दूसरा, स्थान का सूक्ष्म दृष्टि से अगर अंकन करना है तो उसके लिए काम में ली जाती है। नेक्स्ट, ये सामान्य उद्देश्यों के लिए बनाई जाती है। किसके लिए? सामान्य पर्पज के लिए बनाई जाती है। और फोर्थ नंबर पे याद रखना है कि ये भौगोलिक और मानवीय तत्वों का प्रदर्शन इसके अंतर्गत किया जाता है। किस किस का किया जाता है? भौगोलिक और मानवीय तत्वों का प्रदर्शन किया जाता है। इसके अलावा मैं बात करूं कि इंटरनेशनल मैप यूनियन, अंतरराष्ट्रीय मानचित्र संगठन ने 1909 में, कब? 1909 में पहली बार टोपोशीट का निर्माण किया और वो एक अनुपात एक मिलियन पर बनाई गई। या मैं कह सकता हूं कि एक अनुपात दस लाख सेंटीमीटर पर टोपोशीट का निर्माण किया गया। और वर्तमान में विश्व में कुल कितनी टोपोशीट है? तो 2222 टोपोशीट बनाई गई हैं। कितनी टोपोशीट बनाई गई हैं? 2222 टोपोशीट बनाई गई हैं। और 60 डिग्री नॉर्थ से 60 डिग्री साउथ के बीच में कुल कितनी? 1800 टोपोशीट बनाई गई हैं, जिनमें जो अक्षांश व देशांतरीय जो अंतराल रखा गया है वो कितने का है? फोर अनुपात सिक्स का रखा गया है। दोबारा से मैं रिपीट करूंगा एक बार ऊपर से फिर से। तो देखो मित्रों, सबसे पहले ये ग्लोब जीरो डिग्री, तीस डिग्री और साठ डिग्री, और ये हो गया नॉर्थ तीस डिग्री और ये साठ डिग्री, ये हो गया साउथ। मित्रों जो पहले टोपोशीट बनाई गई हैं वो 60 डिग्री नॉर्थ से लेकर 60 डिग्री साउथ के बीच में, किस किस के बीच में? यहां लिख देता हूं मैं, 60 डिग्री नॉर्थ से 60 डिग्री साउथ के बीच में, और 60 डिग्री नॉर्थ से 60 डिग्री साउथ के बीच में कितनी टोपोशीट बनाई गई है टोटल मात्रा में? तो कुल सीट बनाई गई है 1800 सीट बनाई गई हैं।
कितनी टोपोशीट बनाई गई हैं? 1800 टोपोशीट बनाई गई टोटल। ये जो मैंने 2222 बताई ना कुल, उनका डिवाइडेशन बता रहा हूं मैं कि 60 डिग्री नॉर्थ से लेकर 60 डिग्री साउथ, इसके बीच में 60 डिग्री नॉर्थ से 60 डिग्री साउथ के बीच में मैं ये डायग्राम में ये इसको पेंट कर देता हूं कि इस भूभाग के लिए, इसके लिए जो मैंने पेंट किया है, इसके लिए कुल कितनी बनाई है? 1800 टोपोशीट बनाई है। और इनमें जो अंतराल रखा गया है वो अंतराल रखा गया है मित्रों अक्षांशीय अंतराल तो कितना रखा गया है, जैसे यहाँ एक लिख दूं तो ये तो हो गया अक्षांशीय अंतराल चार, और इधर यहाँ पे एक दोबारा लिख देता हूं तो इधर रखा गया है छह। यहां मैं लिख देता हूं ये देशांतर है, देशांतरीय अंतराल तो कितना है छह, और अक्षांशीय अंतराल कितना है अक्षांश। या मैं कोष्टक में यहां लिख सकता हूं चार अनुपात छह के अनुपात में इनको रखा गया है। यानी अक्षांश एक सीट में कितने लिए चार, इस प्रकार से या इस प्रकार से, और देशांतरों का डिफरेंस कितना लिया है छह एक सीट के अंतर्गत। कितने डिग्री से कितने डिग्री, 60 डिग्री नॉर्थ से 60 डिग्री साउथ के बीच में। नेक्स्ट है, ये तो हो गया पहला, अब देखो दूसरा। दूसरे के अंतर्गत क्या किया गया कि 60 डिग्री ये 60 डिग्री नॉर्थ और ये 60 डिग्री साउथ, ये 60 डिग्री नॉर्थ से 60 डिग्री साउथ, और यहां पे 88 डिग्री नॉर्थ और यहां पर भी 88 डिग्री साउथ, इसके बीच में सीट बनाई गई है। ये ये कितने डिग्री के बीच में, यानी 60 डिग्री तक तो उसके ऊपर वाले में बनाई गई है, और इसमें बनाई गई है 60 से लेकर के 88 डिग्री नॉर्थ और 60 से 88 डिग्री साउथ के बीच में। तो मैं यहां लिख देता हूं 60 से 60 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ से 88 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ के मध्य। तो मित्रों इसके मध्य बनाई गई है टोटल 420 सीट बनाई गई हैं। कितनी बनाई गई हैं? 420 सीट बनाई गई हैं। यानी मैं कहूं कि यहां पे बनाई गई हैं 210 सीटें और यहाँ पे भी कितनी बनाई गई है? 210। तो 210 और 210 टोटल कितना हो गया? 420 सीटें किस किस के मध्य, अक्षांशों के मध्य बनाई गई हैं? तो मैं कह सकता हूं कि 60 डिग्री से 80 डिग्री, 88 डिग्री साउथ में और 60 डिग्री नॉर्थ से 88 डिग्री नॉर्थ में, इन दोनों के बीच में कितनी सीट बनाई गई है टोटल? तो 420 सीटें बनाई गई हैं। और मित्रों इनमें जो अंतराल रखा गया है, तो वो अंतराल रखा गया है, यहाँ पे अंतराल है वो चार है, एक से लेके ये चार, ये अक्षांश है, और ये एक से लेके यहाँ बारह, ये मैं लिख देता हूँ ये देशांतर है। देशांतरीय अंतराल कितना है? बारह का। और अक्षांशों का अंतराल कितना है? तो यहाँ मैं लिख देता हूँ अक्षांश, और इसके कोष्टक में लिख देता हूँ चार अनुपात बारह। समझ में आ रहा होगा, मैं समझता हूँ आपकी मैं। देखो पहली तो बनाई गई थी 60 डिग्री नॉर्थ से 60 डिग्री साउथ के बीच, कितने 60 डिग्री नॉर्थ से 60, टोटल कितनी सीट बनाई? 1800 सीट बनाई गई। इसमें 4 डिग्री अक्षांशों का देशांतर अंतर है चार, और जबकि देशांतरों का अंतर कितना है? 6 डिग्री का। इसके अलावा दूसरी जो बनाई गई वो 60 डिग्री से 88 डिग्री के बीच में और 60 डिग्री से अट्ठासी नॉर्थ साउथ में, तो 210 इधर और 210 इधर, टोटल मिलाकर के बनाई है 420 सीटें। और इसमें अंतराल कितना रखा है? फोर अनुपात ट्वेल्व का अंतराल रखा है, यानी अक्षांशों का अंतराल 4 डिग्री का है और देशांतरों का अंतराल 12 डिग्री का है। देखो मित्रों ऐसा क्यों किया है? क्योंकि जब हम ग्लोब के बारे में अध्ययन करते हैं तो ग्लोब के बारे में अध्ययन करते हैं तो यहां पर जाकर के इस हिसाब से इन ध्रुवों पर जाते हैं ना, जिस प्रकार से ध्रुव पर बढ़ते हैं तो ये इनके देशांतरों के मध्य का जो अंतराल है ये क्या होता है? कम हो जाता है। तो अंतराल कम होने की वजह से यहाँ पहले तो रखा था कितना? छः, और बाद में कर दिया इसको बारह, क्योंकि यहाँ पे अंतराल ज़्यादा था इसलिए छः रखा, और यहाँ पे अंतराल कम था इसलिए यहाँ कितना कर दिया? बारह रख दिया। अब नेक्स्ट थर्ड नंबर देखिए, तो मित्रों थर्ड नंबर के अंतर्गत क्या है? अब देखो क्या शेष क्या बचा है, तो वो शेष के लिए बनाई है, और शेष बचा हुआ है, ये बचा है शेष, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा, और इसके अंतर्गत मैं बना देता हूं कि तीसरा ये है, ये तीसरा बन गया, और इसमें सिर्फ और सिर्फ ऐसे, ये कितना डिग्री था? अट्ठासी डिग्री नॉर्थ, और ये कितना है ध्रुव? नब्बे डिग्री। इधर ऐसे ही अट्ठासी डिग्री साउथ और ये नब्बे डिग्री साउथ ध्रुव। ये सिर्फ और सिर्फ इसके लिए बनाया गया है।
इसके लिए दो सीट बनाई गई हैं बस, एक ऊपर और एक नीचे। टोटल कितनी बनाई है? तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कितने डिग्री से है ये, तो अट्ठासी डिग्री नॉर्थ एंड साउथ से 90 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ, या मैं कहूँ नॉर्थ पोल तक। और टोटल इसमें एक सीट बनाई गई है मित्रों, टोटल इसके अंतर्गत दो सीट बनाई गई हैं। कितनी? दो, एक ऊपर, ये एक यहाँ पे और एक इधर, तो दो सीट बनाई गई हैं। और इनमें भी अंतराल वो दो दो डिग्री का रखा गया है। कितने का? दो अनुपात दो डिग्री का अंतराल इसके अंतर्गत रखा गया है। अब देखो टोटल कितनी हो गई, 1800 और 420 कितने होते हैं, 2220, और दो कितने होते हैं, तो टोटल हो गया मित्रों कितना, 2222 सीटें। तो मैं समझता हूं ये आपकी समझ में आ गया होगा, कैलकुलेशन समझ में आया किस प्रकार से। अब बात करते हैं हम भारत के संदर्भ में। ये तो टोटल हमने की है इंटरनेशनल मानचित्र यूनियन के बारे में कि विश्व में कुल मानचित्र पे कितनी टोपोशीट बनाई गई हैं, तो कुल मात्रा में टोपोशीट बनाई गई है 2222। किस प्रकार से बनाई गई है तो वो आपको स्पष्टली याद हो गया होगा कि 60 डिग्री नॉर्थ से 60 डिग्री साउथ के बीच में 1800 टोपोशीट बनाई है। इसमें अक्षांशों का अंतराल कितना रखा, चार, और देशांतरों का अंतराल रखा है छह के बाद में। इसी प्रकार से जो 60 डिग्री से 88 डिग्री के बीच में टोटल बनाई है 420 टोपोशीट, और इनका अंतराल रखा है फोर अपॉन ट्वेल्व, यानी अक्षांशों का डिफरेंस चार है और देशांतरों का अंतराल कितना है, बारह रखा गया है। नेक्स्ट बनाई गई है ये अट्ठासी से लेकर 90 डिग्री तक, और अट्ठासी से 90 के मध्य में दो सीट बनाई है टोटल। ये कैसी सीट है, तो ये वृत्ताकार सीट है, इसमें अपन को याद रखना है ये कैसी है, तो वृत्ताकार है। ये वृत्ताकार सीट बनाई है। ध्रुवीय जो सीटें हैं कैसी हैं, गोल सीट है, वृत्ताकार सीट है, इसमें दो दो डिग्री का डिफरेंस रखा गया है। ये तो था किसके संदर्भ में, विश्व के संदर्भ में। अब मैं समझाता हूं आपको भारत के संदर्भ में। तो भारत में कुल कितनी टोपोशीट बनाई गई है, ये मैं आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हो, मैं फिर इसको मिटाऊंगा मित्रों। अब देखिए पहले तो मित्रों भारत के संदर्भ में अगर मैं बात करूं तो भारत में, भारत एवं उसके पड़ोसी देशों के लिए, किसके लिए, भारत एवं उसके पड़ोसी देशों के लिए कुल 106 टोपोशीट बनाई गई हैं। कितनी टोपोशीट बनाई गई हैं, तो भारत उसके पड़ोसी देशों के लिए कुल 106 टोपोशीट बनाई गई हैं, 106। और उनमें जो अंतराल रखा गया है वो रखा गया है मित्रों फोर अपॉन फोर का, यानी अक्षांशीय अंतराल चार और देशांतरीय अंतराल भी कितना है, चार रखा गया है।
अब देखते हैं हम नेक्स्ट। देखो किसके लिए? भारत एवं पड़ोसी देशों के लिए, पड़ोसी देशों के लिए कुल कितनी सीट बनाई गई है? तो 106 टोपो सीट बनाई गई हैं, 106 टोपो सीट बनाई गई हैं कुल। भारत एवं भारत के पड़ोसी देशों के लिए 106 टोपो सीट बनाई गई हैं। और इनका जो अंतराल रखा गया है, तो मित्रों अंतराल, अंतराल क्या रखा गया है? तो फोर अपॉन फोर रखा गया है, यानी 4 डिग्री अक्षांश और 4 डिग्री देशांतरों का अंतराल रखा गया है। कितना रखा गया है? फोर अपॉन फोर। अक्षांशीय अंतराल भी 4 और देशांतरीय अंतराल भी 4 रखा गया है। तो ये भारत के संदर्भ में बात करनी है। और भारत में कुल कितनी टोपोसीट बनाई गई हैं? तो 106 टोपोसीट बनाई गई हैं। इसमें भारत प्लस भारत के पड़ोसी देशों को भी शामिल किया गया है। और भारत में जो टोपोसीट बनाई गई है वो कहां से कहां तक, कितने डिग्री अक्षांशों से कितने डिग्री देशांतरों के बीच में। तो जब भारत की बात कर रहे हैं तो भारत में जो टोपोसीट बनाई गई है, भारत में जो टोपोसीट बनाई गई है मित्रों, इसमें अक्षांशीय जो अंतराल है, तो अक्षांशों का अंतराल तो इसमें रखा गया है 4 डिग्री नॉर्थ से 40 डिग्री नॉर्थ। कितना रखा है? 4 डिग्री नॉर्थ से 40 डिग्री नॉर्थ। जबकि देशांतरीय जो अंतराल रखा है, देशांतरीय अंतराल रखा है मित्रों कितना? 60 नहीं, 64 डिग्री, 64 डिग्री ईस्ट से और 104 डिग्री ईस्ट। ये कितना रखा है? 64 डिग्री ईस्ट से लेके 104 डिग्री ईस्ट। अब देखो मित्रों ये क्यों रखा है इसमें, थोड़ा सा मैं समझाना चाहूंगा कि देखो जब हम भारत का मानचित्र बनाते हैं, एक छोटा सा मानचित्र मैं बना देता हूं आपको समझाने की दृष्टि से।
जैसे ये बन गया भारत, मान लेते हैं, माना कि ये क्या है हमारा भारत। अब देखो मित्रों, यहाँ पे भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है? आठ डिग्री चार मिनट से। और यहाँ पे अंडमान निकोबार की मैं बात करूँ तो यहाँ दे रखा है छह डिग्री चार मिनट। तो छह डिग्री चार, यानी अगर यहाँ तक दर्शाना तो छह डिग्री अक्षांश तो लेना ही लेना अपने को। और यहाँ पे विस्तार कितना है? तो सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश। और इधर बात करें तो यहाँ पर कितना है? तो अड़सठ डिग्री सात मिनट। और इधर कितना है? सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट। इसलिए अब यहाँ इधर लेना है तो अड़सठ सब चाहिए ही चाहिए, तो थोड़ा सा इधर खिसका दिया इसको और हमने कितना ले लिया? चौंसठ डिग्री पे ले लिया। इसको थोड़ा आगे बढ़ाया और यहाँ कितना ले लिया? 104 डिग्री ले लिया। ये छः तक है तो थोड़ा सा और नीचे किया और इसको कितना ले लिया? चार डिग्री नॉर्थ से ले लिया। और ये सैंतीस है, इसको थोड़ा ऊपर बढ़ाया और यहाँ ले लिया कितना? चालीस डिग्री नॉर्थ तक। समझ में आया कि नहीं आया? एक बार देखो, मैं पुनः रिपीट करता हूँ। जब भारत का मानचित्र प्रॉपर वे में दर्शाना अपन को, तो भारत का अक्षांश देशांतरी विस्तार अपन को पता होना चाहिए। तो इसका था आठ डिग्री चार मिनट मुख्य भूमि, और अगर द्वीपों सहित की जाए तो छह डिग्री चार मिनट। इसका मतलब इसको अगर मानचित्र में दर्शाना है तो छह डिग्री चार तो चाहिए चाहिए, तो थोड़ा सा इसका नीचे ले लिया तो चार डिग्री से इधर चालू कर दिया। मैंने लिखा ना चार डिग्री नॉर्थ से लेकर चालीस डिग्री। चालीस क्यों लिया? क्योंकि यहाँ सैंतीस डिग्री तक भारत का विस्तार है, तो थोड़ा ऊपर ले लिया चालीस डिग्री, तो चार डिग्री से नॉर्थ से चालीस डिग्री। और देशांतरी विस्तार ये अड़सठ डिग्री तक है, तो इसको थोड़ा आगे बढ़ाने के लिए प्रॉपर वे में लेने के लिए पड़ोसी देशों को भी लेने के लिए चौंसठ ले लिया, यहाँ सत्तानवे डिग्री तक है तो ये एक सौ चार ले लिया। तो इस प्रकार से जो इनका अक्षांश और देशांतरीय जो अंतराल निर्धारित किया गया है वो है कितना है? अक्षांशीय चार डिग्री नॉर्थ से लेकर चालीस डिग्री नॉर्थ और देशांतरीय अंतराल चौंसठ डिग्री ईस्ट से लेकर के 104 डिग्री ईस्ट के मध्य कुल कितनी सीट बनाई गई है टोटल बताओ? तो टोटल इन अक्षांशों के मध्य में 106 सीट बनाई गई हैं। कितनी बनाई है? कुल मात्रा में 106 सीटें बनाई गई हैं। तो मैं समझता हूं ये आपको समझ में आ गया होगा बहुत अच्छे से। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट आगे। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लीजिए, मैं पानी पी लेता हूं।